तो देखें यहां पर अब तयारी चल रहा है खुर्मी बनाने के लिए तो पूरा आटा वगेरा है इसमें डाले हैं थोड़ा सा गुड डाले हैं फली दाना डाले हैं और सुजी आगे हूं आटा सब डाल कर मिक्स करके उसको गूत रहे हैं फिर इसको हम लोग खुर्मी अब गुड पानी यह देखें रखा हुआ है उसको थोड़ा थोड़ा करके आटा जैसे गूत रहे हैं तो यहां पर मम्मी गूत रही है और अधर खाना खा रहे हैं सब लोग खाना अधर पापा भी खाना खा रहे हैं अपना और मम्मी अधर अपना गूत हिने का काम कर रही है देखें वह गूत किरा करी है चोटा चोटा जो है और इसको नहीं हम लोग इस बार बेल कर बनाएंगे थोड़ा सबनाएं हैं जो कि ऐसा बनाएं देखें यह रेकिए डिजाइन में लेकिन हम लोग ना सोच रहे हैं बोल बनाएंगे क्या बुलते हैं बेल कर बना कर काट काट कर बनाएंगे उसको वैसी तो ठीक रहेगा अधि में फलीदाना और वड़ाइंगे उसको नारियल नारियल खोप्रा वो भी डालने से बड़िया लगता है और इसको देखें मेरा बेटू को पूरा फैला दिया है पू इसको देखिए बदमासी कर रहा है और क्यों मुँ में डाला है इसको ची गंदा है ची गंदा है छोड़ो ची गंदा है चोड़ो चाकू लेखिया है चाकू लेखिया है चाकू कहां है चाकू चाकू देखिया है इसमें रखेंगे चाकू में कट करेगी ना नानी करेगी यहां देखना तो थोड़ा थोड़ा पानी होगी यहां थोड़ा थोड़ा पानी होगी देखो नानी कैसे काट रही है उसमें नहीं खड़े होना ना तोट जाएगा वो हां यहां बेबल मासी कर रहा है देखो नानी कैसे कट कर रही है कटिंग कर रही है देखो कट कले भी हन्सार थोड़ा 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 केसे को रही है कर तोट रही हैं तो पंड़ा थोड़ा म। ह क्यूना प्रुलों ना धोड़ा थोड़ा थोड़ाइग देखो प्रॉम अर डोब। आटा हमाँ वहाँ रो करी डुबादें即का नहीं बहुको उपने केस्ट कई। ले न खाना खाना कराई। कई मंगे हिर्भाँ आप ड़ीं ग्राई एक्यानल चले। तो और फीर डालतीस नहीं ओमाँ खिऴना डालतीस होदे। द कि शी है सुखे। यह अत्ती बदमासी कर रहा है यह देखें यहां पर खुर्मी जो है तला रहा है यहां पर दीदी तल रही है और जो बना है उसको मैं दिखाती हूँ यह देखें तो आएए आप सभी भी खुर्मी खा लीजे तेवार का टाइम है भई खुर्मी ठेटरी इरसलोनी तो बनता ही है तो आएए आप लोग भी खा लीजे खुर्मी को गर्मा गरम बन रहा है और आप लोग बना रहे हैं कि नहीं वो भी बताएएगा कमेंट में तो चलिए अब इस वीडियो में बस इतना ही मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तो प्लीज सपोर्ट कीजिएगा तब तक के लिए बाय बाय टेक के यार हमेशा खुश रहिए मस रहिए